Hello student, good afternoon. Myself VIJAY KUMAR YADU from mechanical department. आज के लेक्चर में हम लोग कम्युनिकेशन इन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो कम्युनिकेशन क्या होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में? तो ऑर्गेनाइजेशन में टू टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन होता है। फर्स्ट है जिसमें आपका इंटरनल कम्युनिकेशन और सेकंड है एक्सटर्नल कम्युनिकेशन। इंटरनल कम्युनिकेशन में क्या होता है, जो मैसेजेस होता है with in the organisation communicate होता है या जो मैसेज होता है वो एक्सचेंज होता है। बट एक्सटर्नल कम्युनिकेशन में क्या होता है, जो मैसेज होता है या जो इन्फॉर्मेशन है वो outside of the organisation exchange किए जाते हैं, इसलिए उसको एक्सटर्नल कम्युनिकेशन बोलते हैं और इसको इंटरनल कम्युनिकेशन बोलते हैं। इसमें क्या होता है, जो ऑर्गेनाइजेशन के जो एम्प्लॉयज़ हैं या जो भी है वो क्या होते हैं, outside outside of the organisation रहते हैं, तो उनसे कम्युनिकेशन होता है, इसलिए उसको outside of the external communication बोलते हैं। ठीक है, अब डिस्कस करते हैं कि इंटरनल कम्युनिकेशन में कैसे कैसे होता है, किस किस तरीके से इंटरनल कम्युनिकेशन होता है। तो इंटर इंटरनल जो कम्युनिकेशन होता है वो क्या हो सकता है, रिटर्न हो सकता है, ठीक है, लिखित में हो सकता है, रिटर्न हो सकता है जिसमें आपका, और ओरली भी हो सकता है। रिटर्न में जैसे बहुत सारे वे हैं, जैसे नोटिस बोर्ड के थ्रू हो सकता है और न्यूज़ बुलेटिन के थ्रू हो सकता है, बुलेटिन के थ्रू और पब्लिशिंग के थ्रू हो सकता है। ठीक है, ये डिफरेंट टाइप के वे हैं। ओरली हो सकता है, ठीक, और जिसमें अपन क्या है, ओरली उसको जो भी मैसेज है या इन्फॉर्मेशन है उसको क्या कर सकते, उसको एक्सचेंज करें। तो ये सब क्या होता है, इंटरनल कम्युनिकेशन में होता है, जो वेल ऑर्डर्ड नेटवर्क में होते हैं। ठीक है, तो एक, जिसमें जो मेन इंटरनल इसका जो मेन एम क्या होता है, जो इंफॉर्मेशन है उसको या जो मैसेज है उसको वेल नेटवर्क के थ्रू में एक्सचेंज करना है इनसाइड दी ऑर्गेनाइजेशन। तो मीडिया ऑफ इंटरनल कम्युनिकेशन में क्या है, फर्स्ट है जिसका notice board and bulletin board. ठीक है, तो these are the media of the internal communication. Notice board में क्या होता है, आपका जो भी आ, वहाँ पे नोटिस लगाया जाता है, जहाँ पे क्या सके जिसके लिए नोटिस लगाया गया है वो लोग उसको इजीली उसको देख सके या जिनका वहाँ से आ, आना जाना होता है, और जो नोटिस होता है वो क्लियर होता है और डे टू डे अपडेट किया जाता है। ठीक है, ये होता है नोटिस बोर्ड में। और क्या है आपका बुलेटिन बोर्ड, बुलेटिन बोर्ड भी वो है, जैसे वहाँ पे क्या रहता है, एक पर्टिकुलर प्लेस होता है जहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन है रिलेटेड टू ऑर्गेनाइजेशन या related to employ of organisation, वो उसको क्या कर देता है, वहाँ पे एक रिटर्न फॉर्म में पेस्ट कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका एक मीडिया ऑफ इंटरनल कम्युनिकेशन। और आपका मीडिया ऑफ इंटरनल कम्युनिकेशन में आपका इंटरकॉम। तो इंटरकॉम क्या होता है, it is between departments और person located at distance from each other. तो इसमें क्या जाता है, दो अलग अलग डिपार्टमेंट है या जो डिपार्टमेंट दूर है या फिर जो person with in the organisation है लेकिन वो डिस्टेंस में है जिनसे इजीली कम्युनिकेशन नहीं हो सकता है, उनको इंटरकॉम के थ्रू कम्युनिकेशन होता है या जो भी डेटा है या इंफॉर्मेशन है वो एक्सचेंज होता है। ईमेल है, ईमेल जो होता है सबसे मोस्ट इफिशियंट है जो लैन या वेन के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू कनेक्टेड होते हैं, जिसमें हम डेटा को डिफरेंट वे में जैसे एक्सेल है या वर्ड के फॉर्म में उसको शेयर कर सकते हैं। मीटिंग्स है, इंटरनल जो कम्युनिकेशन में आपको मीटिंग्स है, मीटिंग में क्या होता है, जो भी इश्यूज रहेंगे, ठीक है, ये जो भी इश्यूज है उसको क्या किया जाता है, ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल या फिर नंबर ऑफ ग्रुप्स के साथ, पीपल के ग्रुप के साथ गैदर होके एक जगह वहाँ पे डिस्कस किया जाता है। तो ये मीटिंग में होता है। इसमें क्या किया जाता है, जिसमें या तो दोनों साइड से डिस्कस होता है या फिर वन साइड डिस्कशन होता है, ठीक है। और वहाँ पे क्या कहते हैं, जो भी डिसीजन होता है उसको एप्लीकेबल किया जा सकता है। तो ये हो गया हमारा क्या है, मीडिया ऑफ इंटरनल कम्युनिकेशन, ठीक है। ये डिफरेंट वेज हो गए हैं जिसमें आपका पब्लिकेशंस है। Publications that give the employees information about the company. तो जो पब्लिकेशंस होता है उसमें क्या होता है, एम्प्लॉयज़ को इंफॉर्मेशन अबाउट द कंपनी होता है, जिसमें अगर क्या हो सकता है, जिसमें हिस्ट्री हो सकता है एंड इट्स एक्टिविटीज़ हो सकता है और कंपनी के पॉलिसीज हो सकते हैं, ठीक है। और with the company are as follows. तो जिसमें क्या पब्लिकेशन डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, जिसमें आपका क्या है, हाउस जनरल पब्लिकेशन है, बुलेटिन है और न्यूज़ लेटर। तो दीज आर क्या है, पब्लिक पब्लिकेशंस है, जिसमें क्या हो सकता है, कंपनी अपने क्या है डिटेल हिस्ट्री के बारे में, अपने पॉलिसीज को और अपने रूल्स एंड रेगुलेशन को क्या कर सकते हैं उसमें पब्लिश करके बताया जा सकते हैं, ठीक है, कि ये, ये हमारा वे है, हम ऐसे ऐसे इसको अप्रोच करते हैं और ये हमारा विज़न है, ठीक है, ये हमारा मिशन और विज़न दोनों है। तो ये सब क्या होता है, पब्लिकेशन के थ्रू किया जाता है। और जो पब्लिकेशन होता है वो क्या हो सकता है, आपका डेली बेसिस में हो सकता है या फिर आपका वीकली हो सकता है, मंथली या ईयरली भी हो सकता है, ठीक है। तो इसके लिए कोई फिक्स्ड नहीं है, वो डिपेंड करता है कि कैसे कैसे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क होता है, बट यही एक तरीका है पब्लिकेशन का। फिर डिस्कस करते हैं बुलेटिन्स। तो बुलेटिन क्या होता है, शॉर्ट पब्लिकेशन होता है, जिसमें क्या जो इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट होता है, ऑफिशियल इंफॉर्मेशन का अनाउंसमेंट होता है, इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट होता है, ठीक है। They are the method of keeping up the moral of the employee by giving them timely information, जिसमें क्या हो सकता है, टाइमली जो भी इंफॉर्मेशन है वो एम्प्लॉयज तक शेयर करने के लिए यूज किया जाता है। And can create a sense of unity and loyalty among the employees, जिसमें क्या कहते हैं, यूनिटी, हम यूनाइट है, ये सब किया जाता है, और लॉयल्टी अमंग द एम्प्लॉयज। तो ये सब चीज़ क्या होता है, बुलेटिन के थ्रू जो एम्प्लॉयज है उसको एक ऑर्गेनाइजेशन में किया जाता है। फिर आपको न्यूज़ लेटर, तो it is a written report containing, written report होता है जिसमें क्या होता है, कंटेनिंग स्पेशल और इम्पोर्टेंट आइटम ऑफ न्यूज़। कोई भी न्यूज़ होता है उसका जो स्पेशल इंपॉर्टेंट आइटम होते हैं, जो क्या होता है, एनालिसिस के साथ होते हैं, कमेंट के साथ होते हैं एंड फोरकास्ट के साथ होते हैं, ठीक है।
देन होता है आपका एक्सटर्नल कम्युनिकेशन। तो दीज आर, ये क्या थे हमारे इंटरनल कम्युनिकेशन हो गया, कैसे वर्क करते हैं, इसके कौन कौन से मीडिया है, ये सब चीज़ डिस्कस कर लिए। अब अपन डिस्कस करते हैं एक्सटर्नल कम्युनिकेशन। तो एक्सटर्नल कम्युनिकेशन क्या होता है, जो आउटसाइड ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन होते हैं। तो an organisation projects an image of itself upon the public through its communication and its conduct. The good administration and efficient administration so better, uh, mirror of organization. ठीक है, the more people know about the organization, its policies with regard to employee and customer service, that better the public response to its advertisement and recruitment notice. तो जो भी, अ, अ, कम्युनिकेशन है उसको क्या कर सकते हैं हम लोग, जो हमारा, अ, बोला, बोला जा सकता है कि जो मार्केट में या जो पब्लिक में हमारा छवि बनेगा, ठीक है, उस हिसाब से क्या होगा, रिक्रूटमेंट या फिर जो भी एडवर्टाइजमेंट को जो, अ, कंज्यूमर है या कस्टमर है उसको सीरियसली लेते हैं। अदरवाइज अगर हमारा छवि सही नहीं है तो हमारा जो भी एडवर्टाइजमेंट या रिक्रूटमेंट प्रोसेस है उन लोग उसको सही तरीके से नहीं लेते हैं। एक्सटर्नल कम्युनिकेशन में क्या आपका monitoring and setting up communication and relations with the segments of public through various media build a positive image of the organisation. जिसमें क्या किया जाता है आपका, आ, जो भी मॉनिटरिंग है, ठीक है, पॉजिटिव इमेज ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को क्या किया जाता है, मॉनिटरिंग किया जाता है, सेटिंग अप कम्युनिकेशन किया जाता है, ठीक है। अब इससे क्या होता है, जब ज़्यादा लोग ऑर्गेनाइजेशन को जानेंगे, the more people know about the organisation, it policies with regard to employees and customer service, the better public response to the advertisement and recruitment notice. जिसमें क्या सक, अगर पॉजिटिव रिस्पॉन्स है तो बेटर तरीके से एडवर्टाइजमेंट एंड रिक्रूटमेंट नोटिस को किया जाएगा और उसको फॉलो किया जाएगा। Through various media build a positive image of the organisation. जिसमें जैसा जो भी, अ, रिक्रूटमेंट प्रोसेस है या एडवर्टाइजमेंट हो रहा है, ठीक है, तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का उसको, अ, मीडिया के थ्रू ही क्या किया जा सकता है, उसको शो किया जा सकता है, ठीक है, जिसमें डिफरेंट टाइप के मीडिया के अपने पास, अ, वे है कि कैसे उसको किया जा सकता है। The public, the segment of the world outside its which are organise is concern are as follows. तो द पब्लिक में कौन कौन सा आपका कस्टमर्स है, फाइनेंशियर्स है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस है, वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है एंड जनरल पब्लिक। तो डिफरेंट जो है क्या होता है आपका द पब्लिक है, जिसमें क्या हो सकता है आपका एक ऑर्गेनाइजेशन से एक ऑर्गेनाइजेशन के आउटसाइड जो, अ, लोग रहते हैं, ये जिसका इन्वायरमेंट है बोल सकते हैं, these are in environment of in organisation. इसी से ही बन के एक ऑर्गेनाइजेशन रन कर सकता है या इजिली वो चल सकता है। अब कंपनीज पब्लिक, तो एक कंपनीज पब्लिक में कौन-कौन हो सकते हैं, जिसमें आपका है कस्टमर्स हो सकते हैं, क्लाइंट्स हैं और प्रोफेशनल सर्विसेज है, जिसमें आपका क्या है, ऑडिटर्स है, लीगल ऑडिटर्स है, फाइनेंशियल है, फाइनेंस है, एडवर्टाइजिंग है, ये सब प्रोफेशनल सर्विसेज में आ गए। फिर आपका सप्लायर्स है, वेंडर्स है, ये कंपनी के पब्लिक हैं। फिर लेजिस्लेटर्स है, गवर्नमेंट के जो एजेंसीज है वो भी एक ऑर्गेनाइजेशन के पब्लिक हैं, उसके रेगुलेटर्स हैं, द कोर्ट, कोर्ट भी एक कंपनी के पब्लिक में है। फिर फॉरेन फॉरेन गवर्नमेंट ऑफिस है, डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर्स, फ्रेंचाइज फ्रेंचाइजी जो रहेंगे, रिटेलर्स है, एजेंट्स हैं, जो यूनियंस हैं, ठीक है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स है। फिर आपका है स्टॉक होल्डर्स, स्टॉक होल्डर्स और आपका investors, bankers, employment agencies, media और आपका the general public, potential customers, potential employees, potential investors, charities, foundations. तो ये क्या है, डिफरेंट जो है एक कंपनी के या एक ऑर्गेनाइजेशन के पब्लिक होते हैं, मतलब जिनके बीच उनका कम्युनिकेशन होता है और लेन देन होता है, उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, जिनके माध्यम से या जिनसे क्या होता है कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का लेन और देन होता है, लेन देन होता है और जो कम्युनिकेशन होता है। तो these these all are क्या है उसमें इन्वॉल्व होते हैं। विदाउट किसी एक के कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो है सक्सेस नहीं हो सकता या फिर वो रन नहीं हो सकता है जब तक उसमें पब्लिक इन्वॉल्व नहीं रहेंगे, उसमें कोर्ट इन्वॉल्व नहीं रहेगा, उसके साथ आपके जो इन्वेस्टर्स है, सप्लायर्स है, बायर्स है और आपके क्या है डिस्ट्रीब्यूटर्स है, होलसेलर्स है, गवर्नमेंट एजेंसीज है, बैंक्स है, स्टॉक होल्डर्स है, एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज है, तो सभी का तो वर्क रहता है। तभी क्या हो सकता है, जब तक इनका कॉम्बिनेशन नहीं होगा तो एक और जो ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी क्या हो सकता है, रन नहीं कर सकता है, वो चल नहीं हो सकता, चल नहीं सकता है, ठीक है। फिर द कस्टमर्स, तो कस्टमर्स कौन है इसमें, customers form a close and manageable public, जो क्लोज होते हैं और मैनेजियल पब्लिक होते हैं, manageable public. Organisation has a constant contact with them, जिसको क्या करता है जो ऑर्गेनाइजेशन है वो कॉन्स्टेंटली कॉन्टेक्ट करते हैं उनको, ठीक है। The customers, the good database of customers help the organisation to manage the communication easily, ठीक है। तो गुड डेटाबेस ऑफ कस्टमर्स, जिसमें आप क्या कह सकते हैं, बेटर कस्टमर जो डेटाबेस अपन मेंटेन करते हैं कस्टमर का, उसके सहायता से कोई भी जो ऑर्गेनाइजेशन है इजीली कम्युनिकेशन सेटअप कर सकता है, उसको ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होता है कम्युनिकेशन सेटअप करने में, ठीक है। तो ये हो गया आपका कस्टमर्स, द कस्टमर्स.
कस्टमर्स कौन है? जो ऑर्गेनाइजेशन के प्रोडक्ट या फिर जो सर्विसेज है उसको जो कंज्यूम करते हैं या फिर जो यूज़ करते हैं, बाई वाई प्रोडक्ट के फॉर्म में हो सकता है या फिर गुड्स और सर्विसेज के फॉर्म में हो सकता है। फिर है फाइनेंशियर्स। The financiers में क्या है, they want to know about the profit. जो फाइनेंशियर होते हैं वो क्या चाहते हैं, अपने प्रॉफिट के बारे में जानना चाहते हैं और estimate the future earnings, the potential market growth etcetera, ये सब क्या होता है फाइनेंशियर जानना चाहता है। Through annual and other reports, letter and the invitations to functions, क्या हो सकते हैं जो फाइनेंशियर है जो लेटर पब्लिश होता है या जो लेटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के साइड से जाएगा उनसे वो क्या कर सकते हैं, वो प्रॉफिट के बारे में या उनके अर्निंग के बारे में वो इजिली जान सकते हैं। The financier, the bank, creditors, share holders, stock brokers, pension fund administrator, ये सब क्या होता है उसमें इंक्लूड है। Institutions, the companies sponsor activities, training, course of special projects and give donation for prizes and scholarship और special departments to educational and welfare institutes, hospital and orphanage. तो इंस्टीट्यूट्स में आपका जैसे क्या है, एजुकेशनल है, सोशल डिपार्टमेंट्स है, स्कॉलरशिप डिपार्टमेंट्स है, और क्या आपका जिसमें स्प्रे हेड लेजिस्लेशन है, ठीक। तो ये क्या होता है, जो वेरियस इंटरसेक्ट्स है ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ कंपनी, तो वो क्या होता है उसमें इन्वॉल्व होते हैं। फिर वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन में क्या है, they have a various intersects and watch all aspects of companies activities. Their activities spearhead with the people या with the customer. Voluntary organisation में आपका जो इन्वायरमेंटलिस्टिक है उसमें कंज्यूमर प्रोटेक्शन ग्रुप में इन्वॉल्व है, वुमेन्स राइट ग्रुप है, एटसेट्रा और द वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन। वॉलेंट्री में क्या है, आपका जो भी जो आपका कस्टमर है या जो ह्यूमन राइट्स है या फिर जो आपका वुमेन एम्पावरमेंट है या वुमेन राइट जो ग्रुप है, वो सब क्या होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं। जो क्या करते हैं, जो पॉलिसीज है ऑर्गेनाइजेशन का या जो कंज्यूमर के जो उनके राइट्स है उसको प्रोवाइड करने के लिए वर्क करते हैं। जनरल पब्लिक, तो जनरल पब्लिक क्या होते हैं, इट इज़ अ लार्ज होते हैं, सबसे ज़्यादा होते हैं, फैले हुए होते हैं, spread and the least definable which is influenced by the company's advertisement. जो कंपनी के advertisement, reports and efforts it make to be visible to the people, तो ये सब के सहायता से क्या होता है, वो विजिबल होता है। इसमें कंपनी का रिपोर्ट है और उसके कम्युनिकेशन के थ्रू हो सकता है। फिर आपका aim of communication is the transference and understanding of information between two और मोर पीपल। तो कम्युनिकेशन का जो मेन एम है वो क्या होता है, जो इंफॉर्मेशन है उसको इजीली ट्रांसफर किया जा सकता है एंड अंडरस्टैंड किया जा सकता है, जिसमें क्या हो सकता है आपका टू पीपल हो सकते हैं या मोर देन टू पीपल हो सकते हैं, ठीक है। तो this is the main aim of communication है।
डाटा क्या होना चाहिए, जो भी इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं वो क्लियर होना चाहिए और अंडरस्टेबल होना चाहिए, मतलब इजीली अंडरस्टूड किया जा सकता है, है ना। तो ये है। अब कोई ऐसा इंफॉर्मेशन है या जो डेटा है वो क्या है, आ, समझ ही नहीं आ रहा है या ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, तो वो फिर क्या है, यूजलेस है। इजी रहे और इजी टू अंडरस्टैंड रहे। मेन जो कम्युनिकेट कर रहा है, जो डेटा शेयर कर रहा है, ठीक है, उसको क्या होना चाहिए, वो कैपेबल होना चाहिए कि अपना जो भी आ, अपना जो मैसेज है उसको कन्वे करने के लिए उसके में ये कैपेसिटी होनी चाहिए। Communication and organization communication comprises every message that it puts out in the media and includes its action and activities which form non-verbal communication. ठीक है, तो एक ऑर्गेनाइजेशन कम्युनिकेशन क्या होता है, comprises every message that it puts out in the media. तो जो मीडिया में जो भी मैसेज जाता है या जो भी रिपोर्ट है उसको क्या करता है, कॉम्प्रोमाइज करता है या उसको हैंडल करता है कि वो जो उसका क्या इम्पैक्ट आएगा। ठीक है, और इसमें क्या हो सकता है आपका वर्बल एंड नॉन वर्बल जो भी उसका कम्युनिकेशन है, ठीक है, वर्बल एंड नॉन वर्बल जो भी उसका कम्युनिकेशन है उसको हैंडल करते हैं। तो ये सब चीज होता है ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन कम्युनिकेशन सिस्टम में। फिर है कम्युनिकेशन में the message in organization are conveyed through letters. तो इसमें जो कम्युनिकेशन मैसेज कैसे कन्वे किया जाता है, लेटर्स के थ्रू होता है, और उसमें आपका है रिपोर्ट्स के थ्रू किया जाता है, प्रेस हैंडआउट्स के थ्रू किया जा सकता है, और प्रेस रिलीज के थ्रू है, जिसमें एडवर्टाइजिंग है, ओपन हाउस है, विजिट्स है, एग्जीबिशन के थ्रू किया जा सकता है, फेयर एंड शोज के थ्रू किया जा सकता है, स्पॉन्सरशिप, कॉन्फ्रेंस एंड सेमिनार। तो these are क्या है, मैसेज कन्वे सिस्टम। ठीक है, डिफरेंट मैसेज कन्वे सिस्टम है जिसमें मैसेज को एक्सचेंज किया जा सकता है इजिली। अपन देखे हैं जैसे प्रेस रिलीज होता है और क्या है, ओपन हाउस, विजिट्स, कॉन्फ्रेंस होता है, सेमिनार्स है। यहाँ पे क्या किया जाता है, डेटा को शेयर किया जाता है या जो भी कंपनी के ग्रोथ है या फिर जो विजन है उसको शेयर किया जाता है। Letter, it is to generate goodwill by giving prompt and courteous response to request, help and complaints. तो लेटर का क्या यूज किया जाता है, कंप्लेंट के लिए यूज किया जाता है और रिक्वेस्ट के लिए, जैसे एम्प्लॉय के माध्यम से अगर ऑर्गेनाइजेशन से कुछ उनको हेल्प चाहिए तो हेल्प के लिए यूज़ किया जाता है। अगर कुछ उनको रिक्वेस्ट है, जैसे आपको बजटिंग करवाना है, कोई भी जो प्रोडक्ट, कोई भी जैसे फंक्शन कराना है, function in the sense production capacity या प्रोडक्शन प्लानिंग या जो भी डिफरेंट वे है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको बजटिंग करना है तो बजटिंग के लिए अपन रिक्वेस्ट कर सकते हैं, किसी का कंप्लेन भी हो सकता है, ठीक है। तो ये है रिपोर्ट्स में क्या है, जिसमें आपका रिगार्डिंग रिपोर्ट्स में होता है आपका अकाउंट का रिपोर्ट है, ऑडिट्स रिपोर्ट है, डायरेक्टर्स रिपोर्ट है और गैदरिंग रिपोर्ट्स, ठीक है। It provides report regarding account, report में सब चीज़ के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन होता है। फिर प्रेस रिलीज, जो प्रेस रिलीज होता है वो क्या होता है, फैक्चुअल इंफॉर्मेशन होता है, telling what happen where and when and who are the person concern और इन्वॉल्व इन द इवेंट। तो प्रेस रिलीज में क्या होता है कि क्या हुआ है, कहाँ हुआ है, कब हुआ है, किसके द्वारा हुआ है और उसमें कौन से पर्सन इन्वॉल्व हुए हैं, इसके बारे में क्या होता है वो डेटा होता है या इंफॉर्मेशन है। तो ये मेन होता है एक किसमें, प्रेस रिलीज में। फिर एडवर्टाइजिंग, तो एडवर्टाइजिंग में क्या होता है, it is to bring awareness of the product among the people. तो एडवर्टाइजिंग में क्या होता है मेनली, जैसे आप कोई भी प्रोडक्ट कंपनी बना दिया, ठीक है, अब प्रोडक्ट बना दिया तो जब तक कोई ऑर्गेनाइजेशन एडवर्टाइजमेंट नहीं कराएगा उस प्रोडक्ट के लिए, तब तक जो कंज्यूमर है या कस्टमर है या जो पीपल है वो उसके बारे में जानेंगे नहीं, और जब तक जानेंगे नहीं तो उसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स या क्वालिटी के बारे में जानेंगे तो उसको यूज़ नहीं करेंगे। जब तक उसके कैरेक्टरिस्टिक्स और क्वालिटी के बारे में अपन क्या करें, एडवर्टाइजमेंट करेंगे, उसके फीचर्स के बारे में बताएंगे, तभी क्या होगा, जो, जो क्या बोला जाए, जो कस्टमर है या कंज्यूमर है उस प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए नहीं जाएगा। तो अब वो तो जानता नहीं कि इसमें क्या क्या क्वालिटी है, क्या क्या उसमें कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसको बताना पड़ेगा पहले। तो उसको अपन क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू, जैसे टीवीज में है, न्यूज़पेपर के थ्रू या अदर जो, जो भी एडवर्टाइजमेंट का मीडिया है थ्रू, उसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको इन्फॉर्म कर सकते हैं या उसके बारे में बता सकते हैं। तो भी क्या हुआ, इसमें कम्युनिकेशन के बारे में हो गया। तब उस प्रोडक्ट के बारे में पर्टिकुलर जो बंदा है जानेगा, तो जानेगा तब वो क्या करेगा, उसको परचेस करने के लिए, सेल करने के लिए मार्केट में जाएगा वो, या उसको परचेस करेगा मार्केट से। फिर धीरे धीरे ऐसे करके कोई भी प्रोडक्ट का क्या होता है, परचेसिंग या सेलिंग इंक्रीज होते जाता है। एग्जीबिशन है, एग्जीबिशन में क्या आ सकता है, excellent opportunity to display products and providing information. तो एग्जीबिशन में भी क्या कर सकते हैं हम लोग, जो प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट के क्या कर सकते हैं, आ, उसको डिस्प्ले कर सकते हैं, ठीक है, जिसमें इंफॉर्मेशन हम क्या कर सकते हैं, प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो एग्जीबिशन जैसे हम लोग देखें बहुत सारे होते हैं, बड़े बड़े जो बड़े बड़े जो कंपनियां हैं या जो ऑटोमोबाइल सब वो एग्जीबिशन रखते हैं। ऑटोमोबाइल में देखें कार्स जो होते हैं, कॉस्टली जो कार्स हैं या लग्जरी कार्स हैं, उसके एग्जीबिशन में हम लोग जाकर उसके बारे में देखते हैं कि उसमें क्या फीचर्स है, कौन कौन से नए उसमें एड ऑन किया गया है, ठीक है। तो एड ऑन करने से क्या होता है, उसे पता चलता है। तो ये कब होगा, एग्जीबिशन से। यहाँ पे टैक्स ड्राइव, जैसे अगर ऑटोमोबाइल सेक्टर की बात करते हैं तो वहाँ पे टेस्ट ड्राइव कंडक्ट किया जाता है एग्जीबिशन में, उसका लुक को देखा जाता है कि इसमें नया क्या किया गया है, जो पुराने मॉडल से इसमें क्या अपडेट है। अब इसको क्या टेस्ट ड्राइव से ही पता चलेगा, ठीक है, एग्जीबिशन में। अब उसको क्या टीवी से या फिर हम लोग ऐसा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू तो उसको जान नहीं सकते हैं, है ना। तो ये बेस्ट वे है एग्जीबिशन अपने प्रोडक्ट को मार्केट में लॉन्च करने के लिए या मार्केट में शो करने के लिए, जिसमें क्या है कस्टमर या जो भी कंज्यूमर है वो इजली उसको टेस्ट ड्राइव के थ्रू या फिर उसको सामने देख के उसको ऑब्जर्व करके उस प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए, सेल करने के लिए फिर वो क्या कर सकेगा, इंटरेस्टेड होगा, अट्रैक्ट होगा। अब मीडिया ऑफ एक्सटर्नल कम्युनिकेशन में आपका क्या है, जिसमें आपका है to reach out to its various public. तो मीडिया ऑफ मास कम्युनिकेशन में आपका जैसे प्रेस है, रेडियो है, टेलीविजन है, एग्जीबिशंस है, फिल्म है, लिटरेचर्स है, जिसमें आपका बुक्स है, और डायरेक्ट मेल है, वर्ड ऑफ माउथ है, इंटरनेट है। तो ये सब क्या है, डिफरेंट एक्सटर्नल कम्युनिकेशन मीडिया है, जिसमें क्या कर सकता है कोई भी organisation outside of the organisation contact करता है या इंफॉर्मेशन को शेयर करता है, एक्सचेंज करता है। तो ये सब क्या था हमारा कम्युनिकेशन इन ऑर्गेनाइजेशन है, जिसमें आपका इंटरनल और एक्सटर्नल कम्युनिकेशन के बारे में हमने डिस्कस किया है, ठीक है। तो इससे क्या हो सकता है, जो नॉलेज का आदान प्रदान होता है।